साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। हमारी आज की साखी का विषय है कि ये ज़रूर सोचिएगा कि आपको किस लिए और क्यों याद किया जाएगा आपके इस दुनिया से जाने के बाद। तो चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, एक बार जब एक टेलीफोन साक्षात्कार में नाइजीरियाई अरबपति फेमी ओटेडोला से रेडियो प्रस्तोता ने पूछा, सर आपको क्या याद है कि आपको जीवन में सबसे ज़्यादा खुशी कब मिली? तो फेमी ने कहा, मैं अपने जीवन में खुशी के चार चरणों से गुजरा हूँ और आखिरकार मुझे सच्चे सुख का अर्थ समझ में आया। पहला चरण धन और साधन संचय करना था, लेकिन इस स्तर पर मुझे वो सुख नहीं मिला जो मैं चाहता था। फिर कीमती सामान और वस्तुओं को इकट्ठा करने का दूसरा चरण आया, लेकिन मैंने महसूस किया कि इस चीज़ का असर भी अस्थायी होता है और कीमती चीज़ों की चमक ज़्यादा देर तक नहीं रहती। फिर आया बड़ा प्रोजेक्ट मिलने का तीसरा चरण। वह तब था जब नाइजीरिया और अफ्रीका में डीजल की आपूर्ति का पचानवे प्रतिशत मेरे पास था। मैं अफ्रीका और एशिया में सबसे बड़ा पोत मालिक भी था, लेकिन यहाँ पर भी मुझे वो खुशी नहीं मिली जिसकी मैंने कल्पना की थी। चौथा चरण वो समय था जब मेरे एक मित्र ने मुझे कुछ विकलांग बच्चों के लिए व्हील चेयर खरीदने के लिए कहा। लगभग दो सौ बच्चे थे। तो दोस्त के कहने पर मैंने तुरंत व्हील चेयर खरीद ली, लेकिन दोस्त ने ज़िद की कि मैं उसके साथ जाऊं और बच्चों को व्हील चेयर सौंप दूं। तो मैं तैयार होकर उसके साथ चल दिया। वहाँ मैंने इन बच्चों को अपने हाथों से व्हील चेयर दी। मैंने इन बच्चों के चेहरे पर खुशी की अजीब सी चमक देखी। मैंने उन सभी को व्हील चेयर पर बैठते, घूमते और मस्ती करते देखा। ये ऐसा था जैसे वे किसी पिकनिक स्पॉट पर पहुंच गए हों, जहां वे जैकपॉट जीतकर शेयर कर रहे हों। तब मुझे अपने अंदर असली खुशी महसूस हुई। जब मैंने छोड़ने का फैसला किया तो बच्चों में से एक ने मेरी टांग पकड़ ली। मैंने धीरे से अपनी टांग को छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन बच्चे ने मेरे चेहरे को देखा और मेरे पैरों को कस कर पकड़ लिया। मैं झुक गया और बच्चे से पूछा, क्या तुम्हें कुछ और चाहिए? तब उस बच्चे ने मुझे जो जवाब दिया, उससे ना केवल मैं अंदर तक झकझोर गया, बल्कि जीवन के प्रति मेरा दृष्टिकोण भी पूरी तरह से बदल गया। उस बच्चे ने मुझे कहा कि मैं आपका चेहरा याद रखना चाहता हूँ, ताकि जब मैं आपको स्वर्ग में मिलूँ तो मैं आपको पहचान सकूँ और एक बार फिर मैं आपका धन्यवाद कर सकूँ। साध संगत जी, आज की साखी का मर्म यही है कि हम सभी को भी अपने अंतर मन में ज़रूर झांकना चाहिए और ये मनन ज़रूर करना चाहिए कि इस जीवन की और सारी संसारिक गतिविधियों को छोड़ने के बाद आपको किस लिए और क्यों याद किया जाएगा।
क्या कोई आपका चेहरा फिर से देखना चाहेगा? ये सब बहुत मायने रखता है। इसीलिए अगर आप समर्थ हैं तो असमर्थ का हाथ ज़रूर पकड़ें। साध संगत जी, हम खुशी की तलाश में ना जाने कहाँ कहाँ भटकते हैं, किंतु जो खुशी, जो आनंद भीतर है, उसे पाने का प्रयास हम बिल्कुल नहीं करते। हम शुरुआत करें आनंद पाने की, जब हमको एक बार अनुभव हो जाएगा फिर हम कहीं नहीं भटकेंगे, स्वयं के भीतर से ही खोजना शुरू कर देंगे। किसी प्यासे को पानी पिला दो, भूखे को भोजन करवा दो, रोते हुए व्यक्ति के चेहरे पर मुस्कुराहट ला दो, किसी की जिस प्रकार भी हम मदद कर सकते हैं ज़रूर करें, इससे असीम आनंद की प्राप्ति ज़रूर होगी। एक जज साहब अपनी कार में अपनी अदालत के लिए जा रहे थे। मार्ग में देखा कि एक कुत्ता कीचड़ से भरी नाली में फंसा हुआ तड़प रहा था। आने जाने वाले बहुत से लोग देखते और उसे अनदेखा करके आगे बढ़ जाते। तो जज साहब की नज़र उस पर पड़ी। उन्होंने अपनी कार रुकवाई और पहुंचे उस कुत्ते के पास। उनके दोनों हाथों को नीचे झुकाया और फिर कुत्ते को निकाल कर सड़क पर खड़ा कर दिया। बाहर निकलते ही कुत्ते ने ज़ोर से सारा शरीर हिलाया और पास खड़े हुए जज साहब के कपड़ों पर ढेर सारा कीचड़ लग गया। सारे कपड़ों पर कीचड़ के दाग धब्बे लग गए, किंतु जज साहब घर नहीं लौटे। उन्हीं वस्त्रों में पहुंच गए अदालत में। सभी चकित हुए, किंतु जज साहब के चेहरे पर अलौकिक आनंद की आभा थी। वे शांत थे। लोगों के बार बार पूछने पर बोले कि मैंने अपने हृदय की तड़पन मिटाई है, मुझे बहुत शांति मिली है और अब मैं अपने भीतर असीम आनंद का अनुभव कर रहा हूँ। जज साहब के भीतर का ये भाव परमात्म भाव है। वास्तव में यही सत्य है कि जब भी हम दूसरे की पीड़ा में उसकी सेवा करते हैं तो हम उसकी नहीं बल्कि अपनी ही वेदना मिटाते हैं। दूसरों की सेवा तो हम कर ही नहीं सकते, हम तो मात्र निमित्त बन सकते हैं। वो भी तब जब हमारे भावों के परिणाम स्वरूप उनकी कृपा हम पर हो जाती है। हम सब मैं रूपी कीचड़ में धंसे हुए हैं और परमात्मा हमें माध्यम बनाकर उस मैं रूपी कीचड़ से बाहर निकालने का प्रयास करता है। परमात्मा हर कार्य के निमित्त देता है, बस उन निमित्तों के सहारे हमें अपने अंतरंग में उतरना होता है। यही सबसे बड़ी सेवा है। वास्तविक सुख स्वावलंबन में है। बस अपनी सेवा में जुट जाओ, अपने आप को कीचड़ से बचाने का प्रयास करो। और महावीर जी ने भी यही कहा है, सेवक बनो स्वयं के। और खुदा ने भी यही कहा है, खुदा का बंदा बन। ये भाव है परमात्मा का और इसी से ही अलौकिक आनंद मिलता है। साध संगत जी, जो इंसान होता है ये ईश्वर की एक अनमोल कृति है। किसी को खुशियाँ नसीब होती हैं तो किसी के हिस्से में परेशानियाँ आ जाती हैं। तो हमारा प्रयास यही होना चाहिए कि हम यथासंभव ज़रूरतमंद की मदद करें। मदद ये ज़रूरी नहीं कि आप पैसे से ही करो। किसी बीमार को मुस्कुराहट देकर, किसी नेत्रहीन को सड़क पार करवाकर, किसी बुजुर्ग को बस में सीट देकर अथवा अपने आसपास किसी भूखे को रोटी खिलाकर। इन छोटी छोटी सहायताओं से हमें फ़र्क तो कोई नहीं पड़ेगा, किंतु जो ज़रूरतमंद होगा उसे बहुत फ़र्क पड़ेगा।
एक माई की आदत थी किसी बेसहारा की मदद करना। माई बहुत चाहती थी कि बचा हुआ खाना फेंकने के बजाय सामने पेड़ के नीचे बैठे व्यक्ति को दे दिया जाए। काफ़ी दिनों से वो भूखा लग रहा था, तो इस तरह से खाना बर्बाद भी नहीं होगा और किसी भूखे को भोजन मिल जाएगा। बाहर फेंकने से क्या फ़ायदा, और फिर जाने अनजाने पुण्य का काम भी हो जाएगा। लेकिन सभी लोग माई को पागल समझते थे और माई के घर वाले भी उनसे घृणा करते थे। कहते, बेकार में क्यों किसी को मुंह लगाए, एक दिन खाना दिया तो वो सीधा घर तक आ जाएगा, फालतू में परेशान करेगा और फिर तो वो कंबल और कपड़े भी मांगने लगेगा। लेकिन माई का दिल नहीं माना। एक दिन माई चुपके से उसे खाना पानी दे आई, साथ में ओढ़ने और पहनने के लिए भी दे आई। अब तो माई का हमेशा का नियम बन गया, सुबह शाम उसे खाना दे आती तो अब वो कपड़े भी साफ सुथरे पहनने लगा था। लगता नहीं था कि वो कोई पागल हो। तो बूढ़ी माई से इस तरह हमेशा ही मुफ्त में खाना लेना अब उसे अच्छा ना लगता। अब उसे शर्म आने लगी। उसे लगने लगा कि अब मुझे भी कुछ काम करना चाहिए, कमा कर खाऊंगा तो एक अलग ही आनंद आएगा। एक दिन सुबह के समय माई के उठने से पहले ही वो आ गया, घर के आगे साफ सफाई करने लगा। झाड़ू से सारा कचरा एक जगह जमा करने लगा। माई ने देखा कि घर अंदर और बाहर से एकदम साफ लग रहा था, तो माई बहुत खुश हुई। वो सामने खड़ा हुआ मुस्कुरा रहा था। दौड़कर माई के पांव छुए और बोला, माई आपके प्यार और दया ने तो मेरा जीवन बदल दिया। अब मैं मांग कर खाने के बजाय कोई काम करना चाहता हूँ। कभी किसी की गाड़ी की सफाई तो कभी घर की सफाई, कभी किसी के यहाँ मजदूर बनकर भी चला जाऊँगा। ये सुनकर माई खुश हो गई। माई बहुत खुश थी कि आज उनकी सामान्य सी सहायता ने किसी का जीवन बदल दिया था। तो साध संगत जी, अगर आपसे भी कभी हो सके कि आपको किसी की मदद करने का मौका मिले तो उसकी मदद ज़रूर करिएगा, क्योंकि भगवान ये मौका हर किसी को नहीं देते। अगर आज की साखी अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात हो जाएगी एक नई साखी और नए विचारों के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.